दोस्तों आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ Realme C25y और अगर आपने ये मोबाइल ख़रीदा है, क्योंकि इसकी जो प्राइस है ना काफ़ी कम है और आपको शायद नहीं पता इसके अंदर जो Hidden Features मिलने वाले हैं ना वो काफ़ी ज़्यादा है इस प्राइस से। अगर आप इन Hidden Features को जान लेते हो तो आपका जो मोबाइल का चलाने का तरीका है काफ़ी यूनिक हो जाएगा, काफ़ी मज़ा आएगा आपको चलाने में। तो बिना टाइम वेस्ट किए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो चलिए दोस्तों बढ़ते हैं सबसे पहले हिडन फीचर की तरफ जो कि काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। वो ये है कि अगर आप ये नीचे के जो बटन्स हैं आप इनको हाइड करना चाहते हो और अपने मोबाइल को पूरी एकदम आईफोन की तरह बनाना चाहते हो तो कैसे बनाना है, और इसके साथ ही मैं आपको कुछ अलग Hidden Features भी बताने वाला हूं। तो सेटिंग्स के अंदर आ जाना है और सेटिंग्स के अंदर आने के बाद यहाँ पे नीचे आना है। नीचे आने के बाद ये देख पा रहे होंगे सिस्टम का ऑप्शन मिलता है, इसके ऊपर आपको क्लिक कर लेना है और यहाँ पे गेस्चर्स के ऊपर क्लिक करना है। तो ये देखिए सिस्टम नेविगेशन, यहाँ पे क्या करना है आपको गेस्चर नेविगेशन के ऊपर क्लिक कर लेना। ये जो नीचे के बटन हैं हाइड हो चुके हैं। अब अगर आपको बैक वगैरह जाना है ना तो आप ऐसे बैक जा सकते हो, और अगर आप इधर से करोगे तो भी बैक जा सकते हो, और अगर आपको होम स्क्रीन पे जाना है तो ऐसे करना है, और ऐसे करके रखोगे तो आपके रिसेंट्स ऐप्स आ जाएंगे। अब मैं यहाँ पे आपको एक बहुत ही शानदार चीज़ बताता हूँ, जैसे कि यहाँ पे इसी गेस्चर्स के अंदर ही स्वाइप फिंगरप्रिंट फॉर नोटिफिकेशन का ऑप्शन मिलता है, इसको ऑन कर लीजिए। ये क्या होता है दोस्तों, इसके ये भी काफ़ी यूजफुल है। जैसे कि अपना जो फिंगरप्रिंट है इसके ऊपर मैं स्वाइप करूँगा तो नोटिफिकेशन आ जाएगा नीचे, ये देखिए, ये देखिए, और ऊपर करना है तो ऐसे ऊपर की कर दीजिए, ये देखिए नोटिफिकेशन चला जाएगा। यानी कि आप जो यहाँ से फिंगर से इसको कंट्रोल कर सकते हो, ये देखिए। तो यहाँ से आपको ऊपर से ऐसे करना नहीं पड़ेगा, आप डायरेक्ट फिंगर से ऐसे कर सकते हो, काफ़ी यूजफुल है। और अगर बैक जाए यहाँ पे तो मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए लिफ्ट टू चेक फ़ोन, ये देखिए इसको ऑन कर लीजिए। अब क्या करना है दोस्तों, अगर आपका मोबाइल ऐसे पड़ा रहता है, ठीक है, अब आपका मोबाइल को चेक करना है कि नोटिफिकेशन वगैरह आए या नहीं आए, तो आपको बस ऐसे उठाना है। ये देखिए ऑटोमेटिक ऑन हो चुका है, आपको कोई भी बटन वगैरह क्लिक करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये भी काफ़ी अच्छा फीचर यहाँ पे देखने को मिलता है। और यहाँ से ऑफ भी कर सकते हो अगर आपको ऑफ करना है तो। यहाँ पे जो चीज़ें हैं ना इस मोबाइल के अंदर, इतनी कम प्राइस के अंदर आपको इतने अच्छे अच्छे फीचर्स मिल रहे हैं। चलिए बढ़ते हैं अगले फीचर्स की तरफ। और दोस्तों सेटिंग्स के अंदर ही आपको वहीं पर सिस्टम के अंदर एक चीज़ और बता देता हूँ मैं, जैसे कि यहाँ पे नेविगेशन बार का ऑप्शन मिलता है। यहाँ पे क्या है कि आपके अभी जो नेविगेशन के बटन है कुछ इस तरह से हैं, आप यहाँ पे राइट या लेफ्ट करना चाहो तो राइट या लेफ्ट भी कर सकते हो। पर एक जो मेन चीज़ मैं आपको बताने वाला हूँ, ये देखिए, अगर इससे क्या होगा दोस्तों, आपके कोई भी नोटिफिकेशन आपको मतलब ऊपर से ऐसे करना है तो यहाँ से आप डायरेक्ट कर सकते हो। देखिए इस बटन के ऊपर आपको क्लिक करना है, ये देखिए ये बटन आ चुका है, ये देखिए ऊपर या नीचे इससे कर सकते हो। तो इसको भी आप कर सकते हो, इससे भी आप आसानी से कस्टमाइज कर सकते हो। और आपको अगर नॉर्मल रखना है, इस बटन को नहीं रखना, तो आप ऐसे भी इसको रख सकते हो। और दोस्तों अगर बैक जाए यहाँ पर, अगर आपके मोबाइल को आपको फॉर्मेट वगैरह करना है तो यहाँ पे रिसेट ऑप्शन पे इरेज ऑल डाटा फैक्ट्री पे कीजिए। यहाँ से आप अपने मोबाइल को हार्ड रिसेट यानी कि फॉर्मेट कर सकते हो। तो अगर ये तो मतलब नॉर्मल जानकारी है जो कि आपके लिए ज़रूरी है। तो चलिए दोस्तों अब मैं आपको बताता हूँ, अगर आप चाहते हो कि आपका कोई मोबाइल मांगता है कि भाई मुझे सिर्फ यूट्यूब देखना है या मुझे सिर्फ कॉल करनी है भाई और कुछ भी नहीं चलाऊंगा, पर आपको डर है कि वो यहाँ पे ऐसे बोल के झूठ बोल के आपसे मतलब कोई मोबाइल की कुछ आपकी प्राइवेसी लीक ना कर दे, कुछ और चीज़ें ना चला ले, या अगर आपके बच्चे को आप मोबाइल देते हो यूट्यूब वगैरह देखने के लिए तो आपको डर है कि वो कुछ और ना चला ले। तो ये भी एक बहुत ही चीज़ अच्छी चीज़ बताने वाला हूँ। इसके लिए आपको जाना है सेटिंग्स के अंदर और यहाँ पे सिक्योरिटी के अंदर आना है। सिक्योरिटी के अंदर आने के बाद ये सबसे नीचे ऐप पिनिंग का ऑप्शन मिलता है, इसको ऑन कर लीजिए। इसको ऑन करने से क्या होगा दोस्तों, यहाँ पे काफ़ी अच्छी चीज़ बताने वाला हूँ। यहाँ पे लॉक भी आप लगा सकते हो। तो सबसे पहले मैं आपको जैसे कि इसके अंदर करके दिखाता हूँ। आपको रिसेंट ऐप्स इनके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको इसके ऊपर ऐसे टैप करके रखना है, ये देखिए, और ये यहाँ पे पिन का ऑप्शन मिलता है। अब यहाँ पे आपको बता रहे हैं कि आपको ये जो ये पिन हो चुका है, ये देखिए। अब आप बैक वगैरह नहीं जा सकते, ये देखिए आप बैक या किसी भी बटन पर क्लिक कर दीजिए, आप यहाँ से बैक नहीं जा सकते। तो अब आपको बैक अगर जाना है तो कैसे जाना है वो भी आपको बता देता हूँ, ये ध्यान से सुनिए। अगर आपने कर लिया है तो ये जो बैक बटन है और ये जो आपका रिसेंट ऐप है, इनको ऐसे टैप करके रखना, ये ऐप अनपिन हो चुका है, अब आप बाहर जा सकते हो। तब आप सोच रहे होंगे यार ये ऐसे तो वो भी कर लेगा फिर वो बाहर चला जाएगा। तो मैं आपको बता दूं यहाँ पे आप लॉक भी लगा सकते हो। तो आप जब लॉक को ओपन करोगे, यहाँ पे अगर आप फिंगरप्रिंट जो भी लगाना चाहते हो लगा सकते हो, तो वो लॉक सिर्फ आपको ही पता रहेगा। तो ये भी काफ़ी यूज़फुल है अगर आप इसको अच्छी तरह से यूज़ करना चाहते हो। और दोस्तों अगर आपको लॉक वगैरह नहीं लगाना आता, मतलब फिंगरप्रिंट या कैसे लॉक लगाना है, तो सिक्योरिटी के अंदर ही आप फेस लॉक वगैरह लगा सकते हो, जैसे fingerprint, screen lock, face lock, जो भी आपको लॉक लगाना है यहाँ से आप आसानी से लगा सकते हो। तो अगर लॉक लगाना है तो यहाँ से आप इजीली सिक्योरिटी के अंदर ही लगा पाओगे। तो चलिए दोस्तों अब मैं आपको बताता हूँ कि अगर आप दो ऐप्स को साथ में एक साथ यूज़ करना चाहते हो, यानी कि आप चाहते हो व्हाट्सएप पर चैट भी करनी है और यूट्यूब भी साथ में चलाना है, तो इसके लिए क्या करना होगा दोस्तों, जैसे कि यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करना है, इसके ऊपर टैप करके रखना है आपको और ये स्प्लिट स्क्रीन का ऑप्शन आ जाएगा। अब यहाँ पे कोई भी ऐप चूज़ कर सकते हो, आपको जो भी साथ में चलाना है। जैसे कि मैं फ़ोन को यूज़ करता हूँ तो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे कॉल भी साथ में यूज़ कर सकते हो और यहाँ पे मैसेजेस को भी साथ में यूज़ कर सकते हो। आप किसी भी ऐप को ऐसे यूज़ कर सकते हो, आप कर सकते हो। और अगर आपको साइज़ मिनिमाइज़ करनी है, छोटी बड़ी करनी है, तो यहाँ पे साइज़ भी कर सकते हो। ये देखिए यहाँ पे पूरा हो चुका है। आप चाहते हो कि मुझे कॉल को यहाँ पे बड़ा रखना है या कॉल को छोटा रखना है, ये देखिए अभी मैं दिखाता हूँ आपको। ये देखिए यहाँ से आप क्या कर सकते हो, ये कॉल को यहाँ पे इतना कर लीजिए, या इसको आप इतना कर सकते हो, जिसको भी आप ज़्यादा रखना चाहते हो रख सकते हो। तो ये भी काफ़ी यूजफुल है अगर आप दो ऐप्स को साथ में यूज़ करना चाहते हो। तो चलिए दोस्तों बढ़ते हैं अगले हिडन फीचर की तरफ। तो इसके लिए आपको स्क्रीन के ऊपर ऐसे टैप करके रखना है, होम सेटिंग्स के अंदर जाना है और यहाँ पे आने के बाद ये सबसे ऊपर देख पा रहे होंगे नोटिफिकेशन डॉट्स, इसके ऊपर आपको क्लिक कर लेना है और नोटिफिकेशन हिस्ट्री पे जाना है। इसको ऑन कर लीजिए दोस्तों, ये भी काफ़ी ज़्यादा यूजफुल है। इससे क्या होता है दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ, जैसे कि आपके कोई भी हिस्ट्री आती है ऊपर तो आप यहाँ से क्लियर कर देते हो तो वो हिस्ट्री जो है क्लियर हो जाती है। पर अगर आप इसको ऑन कर लेते हो, अब अगर आपके व्हाट्सअप, फेसबुक कहीं से भी कोई भी नोटिफिकेशन आएगा तो यहाँ पर आपकी पूरी हिस्ट्री मौजूद रहेगी। तो यहाँ पर आप आकर कभी भी देख सकते हो कि आपके क्या नोटिफिकेशन आया था, क्या मैसेज आया था। तो ये भी काफ़ी ज़्यादा यूजफुल चीज़ है। चलिए दोस्तों आपको कुछ स्मार्ट चीज़ें बताता हूँ। तो इसके लिए आपको जाना है सेटिंग्स के अंदर। सेटिंग्स के अंदर आने के बाद ये देखिए स्मार्ट कंट्रोल का ऑप्शन मिलता है और इसके अंदर स्मार्ट मोशन पे क्लिक कर लेना है, इसको ऑन कर लेना है। इससे क्या होगा दोस्तों, यहाँ पे देखिए इसको आपको ऑन कर लेना है, ईजी आंसर।
इसको अगर ऑन कर लेते हो तो अब क्या होगा दोस्तों, आपके पास जब भी कोई कॉल आती है तो आपको क्या करना है, अपने कान के पास मोबाइल को लेके जाना है, तो ऑटोमेटिक कॉल उठ जाएगी। तो ये भी काफ़ी अच्छी है। और ये देखिए म्यूट इनकमिंग कॉल्स, यहाँ पे इसको अगर ऑन करते हो तो फ्लिप करना है आपके, जब भी आपके कोई कॉल आती है तो आपको मोबाइल को ऐसे उल्टा रख देना है। उल्टा रखोगे तो आपकी जो कॉल है साइलेंट हो जाएगी, कटेगी नहीं, सिर्फ साइलेंट हो जाएगी। आप अगर ऑफिस वगैरह में काम करते हो, ऐसे काफ़ी सारी चीज़ें हैं, आप इनको कस्टमाइज़ कर सकते हो, काफ़ी आसान हो जाता है मोबाइल को चलाना, काफ़ी मज़ा आता है। तो आपको जो भी अच्छा लगता है इसको ऑन या ऑफ आप रख सकते हो। चलिए दोस्तों कुछ आपको सेटिंग्स बताता हूँ। इसके लिए आपको सेटिंग्स के अंदर आना है और ये देख पा रहे होंगे डिस्प्ले, यहाँ पर आपको काफ़ी सारी चीज़ें मिलती है, जैसे कि आपकी जो ब्राइटनेस है, डार्क थीम आप कर सकते हो, जैसे कि आप नाइट को मोबाइल ज़्यादा यूज़ करते हो तो यहाँ पे डार्क थीम कर लीजिए, आपका जो मोबाइल है पूरा यहाँ पे ब्लैक हो जाएगा, काफ़ी अच्छा लगता है। इसको आप रात को ज़्यादा यूज़ करते हो मोबाइल तो इसको ऑन कर लीजिए। आई कंफर्ट का ऑप्शन मिलता है, इसको ऑन कर लीजिए। इससे क्या है, अगर आप कुछ बुक्स वगैरह पढ़ रहे हो अंदर या ज़्यादा यूज़ कर रहे हो मोबाइल, चैटिंग वगैरह कर रहे हो तो इसको ऑन कर लीजिए, इसकी इससे आपकी आंखें जो है ख़राब नहीं होंगी। और यहाँ पे पीछे और दिखाऊँ तो यहाँ पे कलर एंड कॉन्ट्रास्ट, मतलब आपको जो भी कलर रखना है यहाँ पे कलर रख सकते हो, जैसे कि वार्म, कूल, आपको जो भी कलर अच्छा लगता है आपकी आंखों के लिए सही है उसको कर सकते हो। और यहाँ पे स्टैंडर्ड करना चाहते हो या ऑटोमेटिक करना चाहते हो तो यहाँ पे ऑटोमेटिक भी कर सकते हो। और भी यहाँ पे काफ़ी सारी चीज़ें डिस्प्ले के अंदर, जैसे कि एडेप्टिव ब्राइटनेस, अगर आप मतलब बाहर जाते हो या अंदर रहते हो तो आपकी जो ब्राइटनेस है ऑटोमेटिक यहाँ पे कम ज़्यादा हो जाती है। पर अगर आप इसको ऑफ करते हो तो इससे क्या होगा, आपकी बैटरी जो है काफ़ी कम ड्रेन होगी, तो इसको ऑफ भी रख सकते हो आप। और यहाँ पे स्क्रीन टाइम आउट का ऑप्शन मिलता है, यानी कि अगर आप मोबाइल को टच नहीं करोगे तो एक मिनट के अंदर आपकी स्क्रीन ऑफ हो जाएगी। पर आप चाहते हो कि नहीं तीस सेकंड में करनी है या तीस मिनट के अंदर करनी है, आप इसको भी कस्टमाइज़ कर सकते हो। और ये ऑटो रोटेट का यहाँ पे मिलता है। और फॉन्ट साइज, आपकी जो फ़ॉन्ट की साइज़ है आप उसको बढ़ा सकते हो और छोटी भी कर सकते हो, आपको जो भी अच्छा लगता है इनको कस्टमाइज़ कर लीजिए। और डिस्प्ले की साइज़ भी बढ़ा सकते हो, जैसे आपके कोई मैसेजेस वगैरह आते हैं तो उनको भी आप छोटा या बड़ा कर सकते हो। तो काफ़ी सारी चीज़ें, जैसे लॉक स्क्रीन के ऊपर भी आपको काफ़ी ऑप्शन देखने को मिलते हैं। जैसे कि यहाँ पे नोटिफिकेशन ऑन लॉक स्क्रीन, यहाँ पे आपको कौन कौन से नोटिफिकेशन शो होने चाहिए अगर आप लॉक वगैरह लगा के रखते हो, या आपको कोई नोटिफिकेशन शो नहीं करना तो डोंट शो पे कर दीजिए। और ये दो की सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ यहाँ पे देख सकते हो, add text on lock screen, यहाँ पर अपने दोस्त या किसी का भी नंबर लिख सकते हो, नंबर या नाम कुछ भी लिख सकते हो, आपकी अपनी मर्जी है। फिर यहाँ पे क्या होगा, जो लॉक स्क्रीन है यहाँ पर आपको शो हो जाएगा उसका नाम, आप जो भी लिखते हो। पर मैं अगर आपके लिए कुछ ज़रूरी चीज़ बताता हूँ तो वो ये है कि यहाँ पर अपने दोस्त या किसी फैमिली के नंबर लिख दीजिए। इससे क्या होगा दोस्तों, अगर आपका मोबाइल कभी गुम हो जाता है तो आपको क्या है पता चल जाएगा, क्योंकि काफ़ी लोग अच्छे भी होते हैं तो वो आपको कॉल करके बता देंगे कि भाई आपका मोबाइल हमारे पास है। तो यहाँ पर अपने नंबर या लिख सकते हो। और ये देखिए वेक स्क्रीन फॉर नोटिफिकेशन, इससे क्या होगा दोस्तों, आपके पास कोई भी नोटिफिकेशन आता है तो अभी आपकी जो स्क्रीन है मतलब ऑन नहीं होती है, अगर आप इसको ऑन कर लेते हो तो आपके पास कोई भी नोटिफिकेशन आएगा तो स्क्रीन ऑन हो जाएगी, तो इसको भी आप ऑन या ऑफ रख सकते हो। तो दोस्तों वीडियो काफ़ी लंबी हो चुकी है तो इसलिए मैं आपको एक आखिरी का फीचर बताता हूं। तो ये क्या है दोस्तों, यहाँ पे सेटिंग्स के अंदर ही digital wellbeing and parental control का ऑप्शन मिलता है। इसके ऊपर आपको क्लिक करना है और शो your data पे जाना है। यहाँ पे क्या होगा दोस्तों, आप अपने पूरे दिन का डाटा देख सकते हो कि आपने पूरे दिन में मोबाइल को कितना यूज़ किया है।
तो आप, मैंने तो अभी तेरह मिनट किया है क्योंकि मेरा भी नया मोबाइल है, पर आप अपने मोबाइल के अंदर जाकर देखिए कि आपने कितने यूज़ किया है। मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ कम से कम तीन चार घंटे तो आपके मतलब पूरे हैं। और यहाँ पे तीन अनलॉक, यानी कि आपने मोबाइल को कितनी बार अनलॉक किया है पूरे दिन के अंदर, ये भी आपकी डिटेल बता देगा। और आपके मोबाइल में कितने नोटिफिकेशन आए हैं, यानी कि व्हाट्सएप, फेसबुक, कहीं से भी जो भी नोटिफिकेशन आता है यहाँ पे शो हो जाएगा। और अगर इसके ऊपर आप क्लिक करते हो, ये देखिए इसके ऊपर आपको और क्लिक करना है, तो यहाँ पे ये भी बता देगा कि आपने क्या क्या यूज़ किया है, मतलब यहाँ पे व्हाट्सअप यूज़ किया है, फेसबुक, आपने क्या यूज़ किया, आप जाकर देख सकते हो। तो ये ध्यान में होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है कि आप पूरे दिन में अपने मोबाइल का मतलब जो टाइम वगैरह है, अपना कीमती समय है, वो दे कहाँ रहे हो, तो यहाँ पर आप जाकर चेक कर सकते हो। काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल है, आप मतलब एक बार ज़रूर ट्राई कर सकते हो। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, और आपको इन हिडन फीचर में से कौन सा अच्छा लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताइए। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर कर देना, और अगर आपका C25Y से रिलेटेड कोई भी सवाल है तो आप कमेंट में पूछ सकते हो। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लीजिए। हम ऐसे ही यूजफुल वीडियो हमारे चैनल पर हर दिन लाते रहते हैं।